Hello everyone, welcome to my channel Triple Factor. I hope you also have a good and positive feeling. So, those who have subscribed to the channel and have a good day, thank you so much. Reading is for messages. What are your messages today? What are your thoughts? What are your thoughts today? Reading is general, collective? Please, this is part of the request. So, reading starts with a positive note, that what are your thoughts today for your thoughts today? If the situation is no contact, blocked or the thoughts of your thoughts, then let's see. What are your thoughts today for your thoughts today? Okay, the wind flame is near. Okay, one side of love, divine timing. The energy that comes, it is clear, especially regarding the third party. Because you can see, one side of love, divine timing energy. And this is not because of any one, only this is about this. So, this could be the one. So, someone is going or coming. Someone is having an exit or someone is having an entry. So, the entry is that one who had already been in the heart, is a lot of чувств. And one who has never been, is a lot of чувств. अभी, especially regarding the third party, he or she is very clear. अब जो आपके परसन है, जिनके बारे में आप सोच और जिसकी बज़े से इस रिडिंग देख रहे हो, वो परसन को पता नहीं क्यों, क्योंकि यह से डिवाइन टाइमिंग के एनरजी है, जो भी हो रहे हैं, उनके हालातों में, इनके situation में, जो भी है, तो उसमें पता चलना है कि third party relations, third party situations, जो भी है, उनके रिष्टे हो या नाते हो, जो भी है, उसमें है, या फिर जो भी, third party just romantic भी हो सकती है, उसमें उनको एक realization है, कि इस रिष्टे में कहने के लिए तो रिष्टा है, नाता है, लेकिन ये हमेशा अकेले थे, क्योंकि सब कुछ जो चीज़े हैं, देना, देना, वो इनकी तरफ से इथा, लेकिन आपके रिष्टे में वो सारी चीज़े exactly आफ ही कर रहे थे, और इनको सिफ प्यार था लेकिन ये रिष्टे में जो contribution करना है एक सहना है, commitment देना है decision लेना है, साथ देना है ये सारी चीज़ा इनने की नहीं थी तो अब ये divine timing ये ऐसा हो रहा है कि कोई जा रहा है और जो दिल में सच में था, वो भर क्या रहा है सो ये person अपनी हरकते पे काफी ज़दा शर्मिंदा है, अपनी situation पे हालातों में उनको बहुत ज़दा पचतावा है कि ये सब हुआ ही इसलिए है कि उन्होंने choice ही गरत की थी उन्हें किसी को समझाई नहीं जो कार्मिक था उनको समझाई नहीं जो really soulmate था या twin flame था, उसे ही तकलीव दी, दर्द दिया, उसका ही साथ नहीं दिया, ये energy है सो ये आपकी करीब आ रहा है specially आपकी, अगर connection twin flame है, तो आपका connection twin flame है, तो ये आपकी करीब आ रहा है और ये divine timing के energy सिफ आपकी manifestation करने से या इनके हालातों के वज़े से ऐसा नहीं है जो भी हो रहा है, ये universe की मर्जी थी universe की मर्जी है थी नहीं universe की मर्जी है, इसके लिए हो रहा है और अभी इनको नो decision लेने पे मजबूर किया जा रहा है इनके हालात हमें तकलीफ और जो भी है जो भी situation up done चल रहे है ना हर चीज यह है और इनको ना एक आइसास तो है कि दिस को दो यही इंसान है जो मेरे लिए बनाए गए है I am fed up with your complaining nature यही इन्होंने हमेशा कहा था ना कि आप complain कते हो आप expect करें हर चीज अभी इनको नो बहुत ज़दा तकलीफ हो रहे है कि यह सारी बाते जैसे आप कुछ मांग रहे थे और वो कुछ सुन नहीं रहे थे या बोल रहे थे वो सुन नहीं रहे थे और सच में अगर आपका complaint nature है फिलाल ही तो प्लीस टॉप क्योंकि इस वज़े से वह ज्यादा परेशान हो रहे हैं I feel the same for you, ये अपसे बहुत प्यार करते हैं, अगर आप कह रहे हैं कि आप न से प्यार करते हैं, ये भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, I don't know the reason behind this, So divine timing के energy है कि जो हो रहा है, क्या हो रहा है, क्यू हो रहा है, नहीं पता चल रहा हूंगा, I'm dying, I'm dying for you, come back please, this is the message, I'm dying for you, come back please, I wanted to teach you a lesson, इन ऐसा लगा कि ये आपको लेसन सिखा रहा है, बट ऐसा लग रहा है कि युनिवर्स ही उनको लेसन सिखा रही है, I want to reconcile, I want to reconcile. आपको खोना आसान नहीं था आपको खोना आसान नहीं था आसा, आसा, आपको ऑपको अजसीऊ, बसक्त मिलसकता है कि आप बहुत अच्छा जदा लौ बहुत शिएrit भरके हैं तो अभिश् क्राइबतों है इसा मिलसकता हैं कि आप भाह्त ज्यदा लवब्बब हो यहीं था इंचान हूं बट ये करने में फेई हो गए या आसा मत रहे और वो अभी नहीं रिष्टा धीरे धीरे ठीक करने है फिला तो इनकी एनरजी में ऐसे है ना कि इच्छा तो है मिले आप रेकनसाल हो कि आपकी एनरजी की तरफ उनका एक मैगनेटिक पुल है और वो डिवाइन टामी की एनरजी है आइ फिल ये काफी साथना अचनक से निगेटिव हो जाते हैं कि जिस तरह से ये रिकनसाल करना तो चाहते हैं ये मिलना तो चाहते हैं ये लेकिन जैसे आपने किसी और को चुमिला है आपने नई श्रुबात की है आपको अभी इनकी जरुवत नहीं है ये सब निगेटिव थौट्स भी आते हैं निगेटिव थौट्स भी आते हैं एक दब मिक्स एनरजी है और एक्षली ना ये बहुत सदर डिफरेंट इसलिए है कि इनको ना कभी अच्छे थौट्स भी आ रहें जैसे कि क्लियर होना कि आप ही उनके लिए बने हो लेकिन एक चीज होना कि जैसे आप ऐसे की भी है करें क्योंकि इन्हें नहीं पता कि इनकी वज़े से आप में चेंजिस आया है तो वो चेंजिस का रीजन भी ये है और इनको जा अपनी गलतिया कभी-कभी नजर आती है कभी नहीं आती तो बिना वज़े आपकर डाउट करें शक करें और आपको ही गलस सो मज़ें लेकिन थोड किक कमेंट का जवाब ना देक है थांकी निवरस थांकी निवरस थांकी निवरस थांकी निवरस